प्रिय दर्शकों, Mamta kitchen recipe में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम कोई रेसिपी लेकर नहीं आए हैं, आज हम गेहूं के बारे में बताएंगे। तो ये गेहूं का खेत है, अभी इसमें फल नहीं लगा हुआ है। तो इस तरीके की गेहूं की खेती होती है। तो आज हम ऐसी चीज़ बताएंगे गेहूं में रखने के लिए कि आपका सालों साल गेहूं खराब नहीं होगा और बहुत ही बढ़िया रहेगा। तो video को शुरू से आखिरी तक देखना, बहुत अच्छा लगेगा और काफ़ी जानकारी मिलेगी इस video में। तो ये हमारे बाबा जी हैं और हमारे बाबा जी का ये खेत है। तीन महीना हो चुका है, गेहूं कटने लगा है। ये देखिए थ्रेसर में गेहूं कट रहा है। ये देखिए मजदूर भैया गेहूं काट रहे हैं। तो गेहूं का दाना अलग हो जाएगा और भूसा अलग हो जाएगा। तो इस तरीके गेहूं निकलता है। ये देखिए, तो गेहूं में रखने के लिए हमने नीम की पत्तियां तोड़ लिया है। मम्मी के यहाँ गए थे तो मम्मी के यहाँ पेड़ लगा हुआ है नीम का, तो हमने सोचा क्यों ना नीम की पत्तियां तोड़ लेते हैं गेहूं में रखने के लिए। और इसे कैसे रखना है तो video को शुरू से आखिरी तक देखना, तभी आप लोगों को समझ में आएगा। तो जितना हमें ज़रूरत है उतना हमने नीम की पत्तियां तोड़ लिया है। ये देखिए, तो नीम की पत्तियां काफ़ी फ़ायदेमंद रहती है। अगर आपके शरीर में खुजली वगैरह हो तो नहाने से पहले दो घंटे इसकी पत्तियां पानी में डाल लीजिए, फिर नहा लीजिए, तो काफ़ी आराम मिलता है। तो गाय नीम की पत्तियां इशारे से मांग रही थी, तो हमने सोचा क्यों ना गाय को भी खिला देते हैं थोड़ा नीम की पत्तियां को। ये देखिए कितना बढ़िया गाय खा रही है नीम की पत्ती। तो हमने गेहूं को धूप में सुखाने के लिए रख दिया है। बढ़िया तरीके से गेहूं सूख चुका है, तो इसमें नीम की पत्तियां डाल देते हैं।
तो इस तरीके हम नीम की पत्तियां मिला देते हैं गेहूं में और इसे पिसाते समय सूप के द्वारा इसे अलग कर लीजिए, पछोर लीजिए या फैन के द्वारा इसे ओसा लीजिए। नीम की पत्तियां उड़ जाती है और गेहूं बढ़िया साफ हो जाता है। तो अब हम गेहूं को इकट्ठा कर लेते हैं और गेहूं में बहुत ही जल्दी पाई पड़ जाती है, कीड़े पड़ जाते हैं, तो इसलिए नीम की पत्तियां आप डाल कर रखिए। दो साल, तीन साल, चार साल, आप जितना साल रखना चाहें रख सकते हैं और इसमें कीड़े नहीं पड़ेंगे। तो हमने अच्छी तरीके गेहूं को सुखा कर नीम की पत्तियां मिला दिया है। अब इसे हम बोरी में भरेंगे। तो हमने दो दिन तक धूप में गेहूं को सुखाकर इकट्ठा कर लिया है। तो आइए इसे हम ड्रम में रखते हैं। तो हमारा ड्रम नीचे रखा है, तो नीचे चलते हैं। हमारा बेटा समर हमारी मदद करवाने लगा है, ये देखिए। और हमारी समीरा बेटी कैमरा पकड़ी हुई है, वीडियो बना रही है। तो गेहूं को हमने इकट्ठा कर लिया है, ये देखिए। तो आइए इसे हम ड्रम में रखते हैं। तो ये इस तरीके हमने ड्रम ले लिया है और इसे अच्छी तरीके धूप में दो दिन तक बढ़िया से सुखा लिए हैं। अब इसमें हम नीम की पत्तियां डालेंगे। तो नीम की पत्तियों को चारों तरफ बढ़िया तरीके से फैला देते हैं। तो ये देखिए, इस तरीके हमने नीम की पत्तियां ड्रम में डाल दिया। अब हम गेहूं डाल देते हैं।
तो इसी तरीके हम सभी गेहूं ड्रम में डाल देते हैं।
बनाइए रानी, मैं मम्मी के हेल्प करवाइए।
तो इस तरीके हम बीच बीच में नीम की पत्तियां भी मिला देते हैं। और नीम की पत्तियां मिलाने से आप कई साल तक स्टोर रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगा और इसमें कीड़े भी नहीं लगेंगे।
मम्मी के साथ गरम देखो, गरम। बस अब नहीं ना।
तो अभी ड्रम हमारा नहीं भरा हुआ है, तो और गेहूं हम लाते हैं। ये देखिए, तो करीब हमने डेढ़ कुंटल तक सुखा लिया था धूप में। तो पूरा ड्रम हमने गेहूं से भर दिया है, ये देखिए। तो इस ड्रम में डेढ़ कुंटल आया है गेहूं। अच्छी तरीके हमने नीम की पत्तियां मिला दिया है बढ़िया तरीके से। तो अब हम ढक्कन लगा देते हैं। तो आज की हमारी Gehu Store रखने की वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन दबाना ना भूलिए ताकि हर वीडियो आप तक आसानी से पहुंचे। और हमने ये ढक्कन लगा दिया। तो मिलते हैं कोई नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।